Hello dear student, welcome to our channel PKP. आज का टॉपिक होगा गाउस के नियम के अनुप्रयोग, ठीक है। तो इसके पहले हमने देखा था गाउस का नियम क्या होता है, तो वहाँ पर हमने पढ़ा था जो भी वैद्युत फ्लक्स होता है गाउस के नियम में, वैद्युत फ्लक्स किसी भी बंद सरफेस का वैद्युत फ्लक्स आवेश के एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना के बराबर होता है। तो ये हमारा वैल्यू आ गया था Q in upon epsilon naught, ये था गाउस के नियम, ठीक है। अब गाउस का नियम का कुछ अनुप्रयोग भी है, कुछ इसके एप्लीकेशंस भी हैं। तो अगर आपको याद हो तो मैंने पिछले क्लास में आपको कराया था सतत आवेश वितरण, यानी कि आवेशों का वितरण एक सीधी लाइन में किया जाता है, एक लंबवत तार में, या फिर एक प्लेट में किया जा सकता है, एक गोलीय पृष्ठ में किया जा सकता है। तो जिस तरीके से हम कर रहे हैं, वो पृष्ठीय वितरण कर रहे हैं आवेश का, या फिर हम किसी रेखीय में वितरण कर रहे हैं, या फिर किसी आयतन में वितरण कर रहे हैं आवेश का, तो जिस तरीके से वितरण किया जाता था उसी आधार पर उसमें उपस्थित आयतनों की, ओ सॉरी, उसमें उपस्थित आवेशों की संख्या को हम बोल देते थे रेखीय आवेश घनत्व, पृष्ठीय आवेश घनत्व और आयतन आवेश घनत्व, ठीक है। सो उन्हीं का यूज यहाँ पर करना है। रेखीय आवेश घनत्व की अगर आपको प्रॉपर डेफिनेशन पता होगी तभी आपको पता होगा कि ये लिम्डा क्या है, इसकी वैल्यू कितनी होती है, अदरवाइज आप इसकी वैल्यू यहाँ पर नहीं रख पाएंगे। ओके, तो इन्हें समझने के लिए, इस टॉपिक को समझने के लिए आप इसके प्रीवियस वीडियोस को जरूर देखें। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं। वीडियो आपके हेल्प लिए हेल्पफुल हो रही हो तो भी आप कमेंट सेक्शन में मैसेज करके बताएं, ठीक है, क्योंकि प्रॉपर आपके लिए नोट्स बनाना और फिर उसके बाद आपको इसको डिटेल में समझाना, ठीक है, इसका एक मोटिवेशन मिलता है जब आप लोग कमेंट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, तो हौसला बुलंद होता है और कुछ नहीं। और सो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक गाउस का नियम, ठीक है। तो गाउस का नियम पढ़ चुके हैं, आज हम देखेंगे गाउस के नियम का अनुप्रयोग। तो सबसे पहला तीन अनुप्रयोग हैं, थ्री एप्लीकेशंस हैं, इंपॉर्टेंट हैं तीनों ही, बट अगर आप एक समझ लेंगे तो तीनों आप आसानी से कर सकते हैं। तो जब भी हमने इसके पहले टॉपिक में पढ़ा था वैद्युत फ्लक्स, तो वैद्युत flux phi E is equal to क्या होता है, integration vector E into vector D S, ठीक है, और कॉस थीटा भी ले लेते हैं। तो ये हो गया ओवरऑल फॉर्मूला, आपको ये याद रखना है, क्लियर। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, phi E is equal to integration E into D S is equal into cos theta. ये किसके बराबर होगा, क्योंकि गाउस का नियम कहता है ये बराबर होगा क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट के, इसी के बराबर होगा, क्योंकि गाउस का नियम कहता है आवेश का एक बटे एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये वैल्यू याद रखनी है।
पहला है इसका एप्लीकेशन, अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ये जो तार है ये अनंत लंबाई का है और इसमें एक समान आवेश वितरण किया गया है, प्लस प्लस यानी प्लस धनावेशित है ये, ठीक है। तो इसमें हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। अब यहाँ पर आपको जो नोट्स बनाना है लिखते चलेंगे प्रॉपरली। तार की प्रति एकांक लंबाई पर आवेश अथवा अर्थात रेखीय आवेश घनत्व क्या है, लिम्डा है। यानी कि अगर हम प्रति एकांक लंबाई की बात करें तो यहाँ पर जो इसकी लेंथ है उसको हमने एल मान लिया है और इस पर जो भी आवेश का वितरण किया गया है वो क्यू हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर रेखीय आवेश घनत्व हो गया लिम्डा। तार से लंबवत दूरी आर पर, यहाँ ये तार है, इससे लंबवत दूरी आर पर एक बिंदु है पी, जिस पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो ये पी बिंदु है जिस पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। अब आपको पता है कि ये तार है, ठीक है, और गाउस का नियम कहाँ पर एप्लीकेशन अप्लीकेबल होता है, जो भी क्लोज सरफेस होता है, क्योंकि हमने क्या बोला है, बंद पृष्ठ में ही गाउस का नियम अप्लीकेबल होता है। अगर वो खुला सरफेस होता है या पृष्ठ के बाहर हम गाउस के नियम की बात करते हैं तो वहाँ पर वैद्युत फ्लक्स क्या होता है, शून्य हो जाता है, ठीक है। तो ये क्लोज पृष्ठ तो है नहीं, तो अब हम मान लेते हैं, ये हमारा अजम्पशन होना चाहिए कि अगर ये तार है तो इसके आसपास वैद्युत बल रेखाएं भी होंगी, ठीक। सो ये तार जो है ये बेलनाकार शेप में, मतलब यहाँ पर अब ये जो बन रहा है ये विद्युत क्षेत्र की वजह से जो फील्ड यहाँ डेवलप होता है ये कैसा होगा, ये बेलनाकार होगा इस तरीके से, ठीक है। तो इसको आप थोड़ा सा बनाएंगे तो इस तरीके से कर देंगे, यहाँ पर ये बेलनाकार दिखेगा पृष्ठ, ठीक है। अब ये क्लोज सरफेस हो गया, यहाँ पर वैद्युत बल रेखाएं ये गुजर रही हैं, आप इनको ऐसे शो कर सकते हैं, ठीक है। वैद्युत बल रेखाओं को हमने किससे डिनोट किया है, वेक्टर ई सदिश से। अब आपको पता है जब भी ये लंबवत होगा, ठीक है, अब यहाँ पर समझेंगे, ये एक बेलनाकार पृष्ठ हो गया, एल लंबाई का आवेश हो गया। तो अगर हम इस कर्व पर बात करते हैं, ठीक है, इस कर्व वाले रीजन पर बात करते हैं, तो ये तो वेक्टर ई हो गया, ठीक है, वेक्टर ई हो गया और ये हो गया सरफेस, यानी कि ये चीज़ें हो गई पृष्ठ जो कि रखा हुआ है। ये पृष्ठ किस तरीके से रखा हुआ है, इस तरीके से रखा हुआ है, ठीक है। तो जब भी पृष्ठ जिस तरीके से भी रखा होता है उसके लंबवत ही उसका एस, यानी कि जो एस सदिश होता है वो उसके लंबवत ही होता है, नॉर्मल सदिश जो होता है उसके लंबवत ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये बेलनाकार जो पृष्ठ है ऊपर और नीचे ये कर्व वाला, तो ये कुछ इस तरीके से रखा है और इस पर जो नॉर्मल एस वेक्टर होगा, नॉर्मल एस सदिश होगा, ये इसके लंबवत कार्य कर रहा होगा। तो ये हो जाएगा वेक्टर एस सदिश, या हम इसको डी एस लिख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये हो गया वेक्टर ई सदिश, ठीक है, क्योंकि ये ई हो गया। तो यहाँ पर अब आप देखोगे कि ये कितने डिग्री का एंगल बना रहा है, 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है। ई और डी एस के बीच में जो एंगल बन रहा है वो कितना आ रहा है, 90 डिग्री आ रहा है। तो दोनों ही हम ये वक्र पृष्ठ पर देखेंगे, यानी ये जो कर्व वाला एरिया है इस पर जो थीटा की वैल्यू आएगी वो 90 डिग्री आएगी। I hope आपको समझ आ गया होगा। हमेशा याद रखना, जैसे मान लो कि आ, ये चुंबकीय बल रेखाएं मान लो ये गुजर रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमने कोई भी पृष्ठ ऐसे रख दिया, ठीक है, तो ये क्या हो गया, वैद्युत क्षेत्र हो गया, ई हो गया। अब जो हमने आपसे बोला है कि जो वेक्टर सदिश होता है, जो नॉर्मल वेक्टर होता है, एस होता है, वो जैसा भी आपने पृष्ठ रखा है उसके लंबवत होगा। तो पृष्ठ आपने लंबवत रख रखा है, ठीक है, तो जो एस होगा वो इसके लंबवत, इस पृष्ठ के लंबवत होगा। तो पृष्ठ ऐसा है तो इसके लंबवत कहाँ पर होगा, इधर होगा। यानी कि अगर हम डी एस की बात करें तो वो इस तरीके से हो जाएगा। अब ई भी इसी डायरेक्शन में है, एस भी इसी डायरेक्शन में है, तो इनके बीच में अगर हम थीटा की बात करें तो कितना होगा, 90 डिग्री ना होकर कितना हो जाएगा, 0 डिग्री हो जाएगा। क्लियर, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में हैं। सेम वहीं पर अगर हम बात करते हैं कि ये वैद्युत क्षेत्र रेखाएं हो गई या वैद्युत फ्लक्स लाइनें हो गई, ठीक है। अब इसमें हमने एक पृष्ठ रख दिया, ये समांतर पृष्ठ रख दिया, तो समांतर पृष्ठ रख दिया तो पृष्ठ हमारा कैसा है, ये हॉरिजेंटल है, इस तरह से पड़ा हुआ है, ठीक है। अब इसके लंबवत नॉर्मल सदिश क्या होगा, इस तरीके से होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम नॉर्मल सदिश लेंगे, एस वेक्टर इधर को लेंगे और ये है वेक्टर ई। अब यहाँ पर इन दोनों के बीच का एंगल कितना बन रहा है, 90 डिग्री बन रहा है। तो ये चीज़ें आपको हमेशा याद रखनी है जब भी समांतर की बात करेगा कि कोई भी पृष्ठ है वो समांतर रखा हुआ है वैद्युत क्षेत्र के, इसका मतलब वहाँ पर थीटा कितना हो रहा होगा, 90 डिग्री हो रहा होगा, क्योंकि अगर पृष्ठ समांतर है तो यस सदिश जो होगा उसके लंबवत होगा और वेक्टर ई का डायरेक्शन इस तरीके से होगा, तो यस और ई के बीच में जो डिग्री बनेगी वो 90 डिग्री आएगी, ठीक है, जब पृष्ठ समांतर होगा। और जब पृष्ठ लंबवत होगा, ठीक है, इस तरीके से पृष्ठ रखा हुआ है तो इस पर जो नॉर्मल आएगा, एस आएगा, वो इस पृष्ठ के लंबवत होगा इधर, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो हमने आपसे बोला बेलनाकार गाउसियन पृष्ठ से गुजरने वाले कुल फ्लक्स का परिकलन हम इस प्रकार से कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, ये दो पृष्ठ हो गया, ठीक है, ये वक्र पृष्ठ हो गया, ऊपर और नीचे दोनों का मिलाकर, तो हम बोलेंगे सममिति के कारण गाउसियन पृष्ठ के वक्र पृष्ठ पर ई का मान नियत तथा इसकी दिशा अभिलंबवत बाहर की ओर है, अतः वक्र पृष्ठ से गुजरने वाला फ्लक्स। अब यहाँ पर इसको आप डिटेल में समझ लो, ये तो मैंने सीधे लिख दिया, अब आप इसको डिटेल में समझ लें।
ये वक्र की बात कर रहा है, कर्व की बात कर रहा है, तो विद्युत बल रेखाएं कुछ इस तरीके से हैं, ठीक है। अब ये कैसा रखा हुआ है, इस तरीके से। तो जब भी कर्व की बात होती है तो ये ऐसा है तो एस सदिश कहाँ होगा, इसके लंबवत होगा, तो यहाँ पर ये एस हो जाएगा। अब एस और ई के बीच में कैसा कोण बन गया, 90 डिग्री का एंगल बन गया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। ओके, तो अब यहाँ पर आ जाएगा आपका फाई ई वक्र is equal to integration E into D S, ठीक है। तो ये vector E into D S हो जाएगा और डी एस की वैल्यू कितनी होगी, टू पाई आर एल। क्यों? क्योंकि बेलन का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच, और यहाँ पर हमने एच ना लेकर लंबाई क्या ली है, एल ली है, तो एच को हमने रिप्लेस कर दिया है एल से, तो हो जाएगा पृष्ठीय क्षेत्रफल डी एस का मान टू पाई आर एल और ये ई हो गया, ये हमको इक्वेशन वन मिल जाएगी। फिर कह रहा है गाउसियन पृष्ठ के समतल सिरों पर ई की दिशा पृष्ठ के समांतर है, अतः उनसे गुजरने वाला फ्लक्स शून्य होगा, क्योंकि अब थीटा क्या है यहाँ पर 90 डिग्री है। जब थीटा 90 डिग्री होगा तो कॉस 90 क्या होगा, जीरो हो जाएगा, और कॉस 90 का जीरो का मतलब हुआ आपका आ, कि पूरा का पूरा टर्म क्या हो गया, जैसे integration E into D S into cos theta होता है तो कॉस 90 रखेंगे तो ये पूरा का पूरा टर्म क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। तो ये हो गया समतल वाला, कैसा हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो फाई ई समतल जो है ये जीरो आ जाएगा, जबकि फाई ई वक्र की हम बात करेंगे, कर्व की बात करेंगे तो ये आ जाएगा आपका ई इंटू एस आ जाएगा, ठीक है। सिंपली इसको समझ लो, यहाँ ना समझकर ये आप समझ लो कि ये ई इंटू एस आ जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा। यहाँ पर फ्लक्स हमको मिल गया ई इंटू एस, यहाँ पर फ्लक्स हमको मिल गया ई इंटू एस, और यहाँ पर जो फ्लक्स था वो हमको मिल गया जीरो, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, गाउस के नियम से हम देखेंगे phi E is equal to क्या होता है, क्यू अपान एप्सिलॉन नॉट होता है। तो टोटल फ्लक्स क्या होगा, वक्र प्लस समतल, ठीक है। वक्र की वैल्यू कितनी आई है, तो ई इंटू एस आई है। एस क्या है, पृष्ठीय क्षेत्रफल, और बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, टू पाई आर एच होता है। तो एच की जगह हम एल ले रहे हैं तो two pi R L into E हो जाएगा और समतल का हो जाएगा जीरो। तो इस तरीके से, और ये हो गया आपका Q in into epsilon naught, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं पृष्ठ के भीतर तार की लंबाई अपॉन रे इंटू रेखीय आवेश घनत्व। इसको हम कैसे लिखेंगे, क्योंकि आपने पता है लिम्डा इज इक्वल टू क्या होता है, Q upon epsilon sorry Q upon L होता है। तो यहाँ से हम क्यू इज इक्वल टू लिख सकते हैं, Q is equal to lambda into L लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्यू की जगह पर क्या रख दिया, लिम्डा इंटू एल रख दिया। एप्सिलॉन नॉट आपका था ही, तो ई को हम यहीं रहने देते हैं, टू पाई आर एल को हम इस साइड लेकर आ जाते हैं, यानी कि आपको मिला E into S is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। एस क्या है, पृष्ठीय सरफेस है, तो हम इसको लिख सकते हैं ई इज इक्वल टू क्यू का मान हमने क्या बताया है, लिम्डा इज इक्वल टू होता है क्यू अपान एल, तो क्यू इज इक्वल टू हमें मिल गया लिम्डा इंटू एल।
तो हमने क्यू की जगह रख दिया लिम्डा इंटू एल अपॉन में एप्सिलॉन नाट इंटू, अब यस आ जाएगा आपका इस साइड, ऐसा हो जाएगा। इसको हम और सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा lambda L upon epsilon naught, S की वैल्यू हो जाएगी two pi R L, two pi R L, ठीक है, ये हो गया। अब एल यहाँ भी है, ऊपर भी है, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब आपको जो वैल्यू मिल रही है वो क्या मिल रही है आप देखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो एल से एल क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा और जो हमें नई वैल्यू मिल जाएगी वो हो जाएगा lambda upon two pi epsilon naught R, ठीक है। क्यों? क्योंकि E is equal to था हमारा लिम्डा इंटू एल अपॉन में two pi, sorry two pi R L, ठीक है, इंटू यहाँ पर था एप्सिलॉन नाट, ठीक है। तो एल से एल कैंसिल हो गया तो ये आ गया lambda upon two pi epsilon naught into R आ गया। यही हो गया वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई कहाँ पर, एक अनंत लंबाई के तार पर, ठीक है, या तार के निकट आप कह सकते हैं, अनंत लंबाई के तार के निकट विद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा, E is equal to lambda upon two pi epsilon naught into R. तो यहाँ से अगर हम एक रिलेशन निकालें तो ई इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू हो रहा है दूरी के, ठीक है। तो इस तरीके से ई और आर के बीच में, यानी कि वैद्युत क्षेत्र और अगर हम दूरी के बीच में एक रिलेशंस बनाएंगे तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, अनुक्रमा व्युत्क्रमानुपाती है, तो इनका ग्राफ कुछ इस तरीके से गिरता हुआ आएगा। यानी कि अगर ई का मान बढ़ेगा तो आर का मान क्या होगा, कम होगा, कुछ इस तरीके से। अतः अनंत लंबाई के तार के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता तार से दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है, E inversely proportional to one upon R, ठीक है। और अगर हम सदिश रूप में इसको देखना चाहें तो vector E is equal to हो जाएगा lambda upon two pi epsilon naught R into vector R, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बेस पर एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपका ये है, एक अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार का रैखिक आवेश घनत्व, यानी कि ये रैखिक आवेश घनत्व क्या है, lambda is equal to ten into ten power minus eight coulomb metre दिया हुआ है। तार से दो सेंटीमीटर की दूरी पर, यानी कि ये एल का मान दिया हुआ है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। E is equal to formula क्या होता है, lambda upon two pi epsilon naught into R होता है। हम इसको फोर बना देते हैं, तो फोर बनाने के लिए क्या करना होगा, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू हो जाएगा ऊपर, जब हम इसमें टू से करेंगे मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा two lambda upon four pi epsilon naught into R. हम इसको ऐसे लिख सकते हैं one upon four pi epsilon naught into two lambda upon R, ठीक है। ये हो गया नया formula, E is equal to one upon four pi epsilon naught into two lambda upon R square, जो ये आपको नया फॉर्मूला दिख रहा है। अब वैल्यू रख दो, आप सबको पता है कि one upon four pi epsilon naught की वैल्यू होती है nine into ten power nine और लिम्डा की वैल्यू दे रखी है ten into ten power minus eight और आर की वैल्यू दे रखी है दो सेंटीमीटर, कन्वर्ट कर लो तो two into ten power minus two metre आ जाएगा। अब यहाँ पर कुछ कैंसिल नहीं होने वाला, अगर हम देखते हैं तो ये नौ दहामा क्या हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, नब्बे बटे दो, और नब्बे बटे दो का मतलब ये कितना आ गया, पैंतालीस आ गया, यानी फोर्टी फाइव आ गया। तो ये मिल गया हमें फोर्टी फाइव इंटू, अब टेन की पावर क्या आएगा ये देख लो, ये नाइन है, ये माइनस एट है, तो नाइन में से एट जाएगा तो कितना आएगा, वन आएगा, तो टेन पावर वन, और ये माइनस टू भी है, ये ऊपर जाएगा तो क्या होगा, प्लस टू हो जाएगा, तो टेन पावर कितना आ जाएगा ये थ्री, तो वैल्यू आ जाएगी ई की forty five into ten power three, या इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं four point five into ten power four volt per metre, ठीक है। तो आप इसको देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा, आ, अच्छा अच्छा forty five, four point five आ गया, okay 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 okay, sorry थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो गई, ये आप देख लेना, सॉल्व कर लेना। जैसे ही हमने थोड़ी सी वैल्यू मिस्टेक कर दी, ये रख दिया था हमने, बट टू लिम्डा था तो टू की वैल्यू नहीं रखी थी, और लिम्डा की वैल्यू थी ten into ten power minus eight, okay, upon में two into ten power minus two हो जाएगा। सो इस टू से ये भी टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको नाइन ही मिलेगा, और नाइन में से एट जाएगा तो वन आ जाएगा, और ये एक टेन और भी है तो इसका भी पावर वन हो गया, वन प्लस वन, और ये माइनस टू ऊपर जाएगा तो one plus one plus two, तो इस तरीके से टेन के पावर फोर आ जाएगा। तो ये आपका आंसर आ जाएगा nine into ten power four newton per coulomb, ठीक है। ये कन्फ्यूजन कहाँ पर हुई, क्योंकि हमने ये वैल्यू टू नहीं लिया था, ठीक है। तो आपको याद रखना है टू की वैल्यू लेकर चलनी है, क्यों, क्योंकि फॉर्मूला हमारा बेसिक ये है, लेकिन हमने इसको फोर बनाया तो ऊपर भी टू लेना पड़ेगा। तो ये तो हो गया जो भी क्वेश्चन था हमारा, क्या था, एक समान आवेशित सीधे तार का, ठीक है, अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। लेकिन दूसरा जो एप्लीकेशन है उसका ये है, आवेश की अनंत समतल चादर के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। समतल चादर मान लो कुछ इस तरीके से भी हो सकता है, ठीक है, तो इसमें आवेश वितरण किया जाएगा, तो ये कैसा वितरण होगा, पृष्ठीय आवेश वितरण होगा, ठीक है। और यहाँ पर जो घनत्व होगा वो पृष्ठ आवेश घनत्व होगा, जिसको हम सिग्मा से डिनोट करते हैं। सिग्मा इज इक्वल टू क्या होता है, क्यू अपान क्यू अपान ए होता है। ए क्या है, ये जो इसका क्षेत्रफल है, एरिया है, जिस एरिया में हमने, जिस पृष्ठीय एरिया में वितरण किया है आवेश का, वो होता है। तो sigma is equal to Q upon A होता है, ये याद रखना है आपको। तो अब यहाँ पर देखेंगे, यदि किसी प्लास्टिक यानी कि अचालक, प्लास्टिक कैसा होता है, कुचालक होता है या अचालक होता है, पेपर के किसी एक ओर के समतल पृष्ठ पर आवेश का वितरण हो तो इस प्रकार के वितरण को आवेश की समतल चादर कहा जाता है, ठीक है। समतल पृष्ठ पर आवेश का वितरण हो तो क्या बोलेंगे, समतल चादर कहा जाता है इसको, जैसे ये इस तरीके से दिखाया गया है। तो यहाँ पर भी आप देख लो, ये हो गया समतल चादर। अब यहाँ पर देखोगे ये हो गया वैद्युत क्षेत्र, ठीक है। वैद्युत क्षेत्र रेखाएं कुछ इस तरीके से निकल रही हैं। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है, तो इस पृष्ठ पर देखोगे, इस पृष्ठ पर देखोगे और इस पृष्ठ पर देखोगे, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो पृष्ठ हमारा किस तरीके से है, ये कर्व पृष्ठ है, ठीक है। अब कर्व पृष्ठ के लंबवत ही एस नॉर्मल जाएगा, ठीक है, तो ये पृष्ठ के लंबवत एस नॉर्मल हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, ई और ई का भी डायरेक्शन इसी तरफ हो गया और डी एस का भी डायरेक्शन इसी तरफ हो गया, क्योंकि पृष्ठ के न लंबवत ही हमेशा एस सदिश जाता है, ठीक है, याद रखना है आपको। तो यहाँ पर थीटा क्या हो गया, जीरो हो गया। अगर हम इधर बात करें तो ये भी हमें क्या दिख रहा है, कर्व ही दिख रहा है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे तो थीटा क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखते हैं इस वाले के लिए तो ये कैसा रखा हुआ है, ये आपका लंबवत रखा हुआ है। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे, ठीक है, तो ये हो गया हमारा वेक्टर ई, ठीक है, और इस सीट पर, इस चादर पर ये इस तरीके से रखा हुआ है, तो इसके लंबवत एस हमारा कुछ इस तरीके से जाएगा, सदिश एस, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो क्या आएगा, 90 डिग्री आएगा। तो हमें यहाँ से थ्री एंगल मिल रहे हैं, थीटा वन समझ लो जीरो, थीटा टू समझ लो जीरो और थीटा थ्री हमें क्या मिल रहा है, 90 डिग्री मिल रहा है, ठीक है। सिर्फ अभी आपको एंगल याद रखना है कि एंगल किस तरीके से निकल रहा है। तो एंगल जब भी आप जैसा भी पृष्ठ लेते हैं उस पृष्ठ के लंबवत ही होता है। तो हम दोनों ने हमने हमने देखा यहाँ पर ये ऐसा पृष्ठ है तो इसके लंबवत डी एस ऐसा हो गया, ये पृष्ठ इस तरीके से रखा हुआ है तो इसके लंबवत डी एस ऐसा हो गया, ठीक है। और ई तो इसके इसी तरफ है चारों तरफ, ठीक है, ई तो इसी तरफ है क्योंकि जो वैद्युत क्षेत्र रेखाएं गुजरती हैं वो इसी तरीके से गुजरती हैं, ठीक है, इन्हें ही वैद्युत फ्लक्स रेखाएं भी बोला जाता है। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले एंगल निकालना आना चाहिए। तो हम यहाँ पर देखेंगे जहाँ समतल चादर पर पृष्ठ पर वैद्युत घनत्व क्या है, पृष्ठीय वैद्युत घनत्व याद रखना आपको क्या है, सिग्मा है। हमें चादर के निकट आर दूरी पर स्थित बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई ज्ञात करनी है, ठीक है। हमको क्या करना है, इस बिंदु पर, इस बिंदु P पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। बेलन के प्रत्येक समतल सिरों का क्षेत्रफल क्या है, S है। तो समतल सिरे P के प्रत्येक बिंदु पर E का परिमाण समान तथा दिशा अभिलंबवत बाहर की ओर है, अतः सिरे P से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, ठीक है। तो अभी हमने आपको बोला कि अगर हम फाई वन निकालते हैं, फ्लक्स E निकालते हैं पहला, तो ये हो जाएगा integration E into D S into cos theta, और कॉस थीटा हमारा क्या है यहाँ पर, थीटा क्या है, जीरो डिग्री है, ठीक है। तो इस तरीके से ई वन भी हमें क्या मिल गया, जीरो डिग्री मिल गया।
यहाँ पर इसको मान लो, इसको वन मान लो, इसको टू मान लो, इसको थ्री मान लो, ठीक है। तो तीनों के लिए हम phi E one, phi E two, phi E three निकाल लेते हैं। तो पहले फाई ई वन निकाल लो, तो फाई ई वन हमारा क्या हो जाएगा, integration E D S cos zero, है ना, क्योंकि यहाँ पर कितना आया है, जीरो आया है। तो कॉस जीरो का मान कितना होता है, वन होता है। तो ये आ जाएगा हमारा E into vector D S, और ये डिफरेंशियल है, इंटीग्रेशन है, ये हट जाएगा तो ये हो जाएगा ई इंटू एस। तो फाई ई वन हमारा आ गया, ई इंटू एस आ गया। इसी तरीके से फाई ई टू निकाल लेते हैं यहाँ का, phi E two is equal to हो जाएगा integration E D S cos zero, same वही चीज़ें यहाँ पर भी ई इंटू एस आ जाएगा, ठीक है। फाई थ्री निकाल लीजिए आप, ये फ्लक्स है निकाल रहे हैं हम, फाई थ्री हो जाएगा हमारा integration E D S cos ninety, क्योंकि यहाँ पर थीटा का मान कितना आया है, नाइन्टी डिग्री आया है। तो इस तरीके से इसका मान जीरो हो जाएगा, तो इस पूरे का टर्म क्या हो जाएगा, जीरो। तो टोटल अगर हम फ्लक्स की बात करें, इस तरीके से कुल फ्लक्स निकाल लिया, phi E one E S आ गया। इसी तरीके से पी डैश से गुजरने वाला वैद्युत flux phi E two E S आ गया। वक्र पृष्ठ से प्रत्येक बिंदु पर ई की दिशा पृष्ठ समांतर है, अतः वक्र पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, ये भी समझ लेना, वक्र पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर ई की दिशा पृष्ठ समांतर, यानी पृष्ठ कैसा है, समांतर है, तो जो डी एस की दिशा होगी क्या होगा, पृष्ठ के लंबवत होगा, अतः वक्र पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स फाई ई थ्री हो जाएगा आपका जीरो, क्योंकि यहाँ पर थीटा क्या लिया हमने, लंबवत नाइन्टी डिग्री। टोटल फ्लक्स अगर हम बात करें, अतः बेलनाकार गाउसियन पृष्ठ से गुजरने वाला कुल वैद्युत flux phi E is equal to क्या हो जाएगा, sum of phi E one plus phi E two plus phi E three. तीनों फ्लक्सों को हमने ऐड कर लिया तो हमें टोटल फ्लक्स मिल गया। तो जब ऐड किया तो इन दोनों की वैल्यू क्या थी, E into S, E into S थी, इन दोनों को वैल्यू रख दी, इसकी वैल्यू थी जीरो, ठीक है। और हमने इसको सॉल्व किया ई एस ई एस, तो ये जोड़ने पर कितना आ गया, टू ई एस आ गया, यानी टू इंटू वैद्युत क्षेत्र इंटू सरफेस एरिया या पृष्ठीय क्षेत्रफल। गाउसियन पृष्ठ के भीतर चादर के भाग का क्षेत्रफल कितना है, एस है, अतः गाउसियन पृष्ठ द्वारा परिबद्ध आवेश। अब हमें पता है जो होता है पृष्ठीय आवेश घनत्व, सिग्मा इज इक्वल टू होता है क्यू इन अपान में एरिया, और एरिया यहाँ पर पृष्ठीय सरफेस क्या लिया गया है, एस लिया गया है, तो Q in is equal to हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो सिग्मा इंटू एस आ जाएगा। समझ आ गया आपको कि ये कहाँ से आया, ठीक है। इसीलिए मैंने आपको इसके पहले वाले वीडियो में रेखीय आवेश घनत्व, पृष्ठीय आवेश घनत्व और आयतन आवेश घनत्व आपको पढ़ा दिया था, क्योंकि बीच बीच में टर्म मिलेंगे तब आपको ये अच्छे से समझ आएंगे। अब गाउस का नियम हम देखेंगे तो गाउस का नियम कहता है phi E is equal to Q in upon epsilon naught, यही होता है, ठीक है। तो फाई ई की वैल्यू कितनी आई जोड़ने पर, टोटल टू ई एस आ गई, ठीक है, is equal to Q in की वैल्यू कितनी आई, सिग्मा इंटू एस आ गई, और अपान में क्या है, एप्सिलॉन not हो गया।
तो सरफेस यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, कैंसिल हो जाएगा। तो ये आ गया आपका, जब हमने एस और एस को कैंसिल किया तो two E is equal to sigma upon epsilon naught, यानी कि ई इज इक्वल टू हो जाएगा sigma upon two epsilon naught. तो फाइनल आपका वैद्युत क्षेत्र हो गया sigma upon two epsilon naught, कहाँ पर, किसी भी चादर पर। ठीक है, कैसा चादर है ये, तो आप देख लें, अनंत समतल चादर के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ठीक है, अचालक वाले हैं, अगर अचालक होता है या अनंत समतल चादर की बात कर देता है तो यहाँ पर E is equal to sigma upon two epsilon naught आएगा। अगर यहाँ पर बात करेगा कि चालक पृष्ठीय, ठीक है, जब ये चालक पृष्ठीय होगा तब E is equal to आपको सिग्मा अपान एप्सिलॉन not लेना है, फिर टू आपको नहीं लेना है। ठीक है, ये तो अचालक पृष्ठ था, प्लास्टिक था, ठीक है, और जब चालक होगा, चालक पृष्ठ होगा, चालक पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, तब यहाँ पर आपको टू नहीं लेना है। यदि सिग्मा धनात्मक है तो ई की दिशा चादर से दूर होगी, और यदि सिग्मा ऋणात्मक है तो ई की दिशा चादर की ओर होगी। ठीक है, यानी कि अगर हम इस इक्वेशंस को देखते हैं, ई इज इक्वल टू आया sigma upon two epsilon naught, ठीक है, तो ये पॉजिटिव होगा तो ई की दिशा चादर से दूर होगी, ये निगेटिव होगा तो ई की दिशा चादर की ओर होती है। अब नोट में ये पहला देखेंगे हम, चादर के बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का परिमाण। ठीक है, अब अगर हम चादर के बाहर की बात करेंगे तो यहाँ हमें कुछ ना कुछ वैल्यू मिलती है, तो ई आउट हो जाएगा one upon two epsilon naught sigma one into sigma two. ठीक है, वहीं पर चादरों के बीच में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता देखेंगे तो sigma one minus sigma two हो जाएगा। ठीक है, ये जैसे चादर हो गया इसके बाहर, तो ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन वाले हैं, ये जुड़ जाएंगे। और यहाँ पर क्या होगा, बीच में अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर दोनों ही डायरेक्शन एक, एक तरफ होंगे, तो यहाँ पर हम माइनस निकालेंगे। ठीक है, अब ये हमने दो पढ़ लिए, अब तीसरा है। ठीक है, हमने आपसे बोला था एक रेखीय आवेश के कारण हो सकता है, एक समतल चादर के कारण हो सकता है और एक गोलीय कोश में भी हो सकता है। ठीक है, तो इन तीनों जगह ही हम गाउस के नियम का अनुप्रयोग देखते हैं। ठीक है, तो अब ये तीसरा है हमारा, एक समान आवेशित गोलीय आवेश अथवा चालक गोले के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। पृष्ठ आवेश घनत्व क्या होता है, sigma is equal to Q upon A होता है या एस होता है पृष्ठीय क्षेत्रफल, और ये गोला है तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ पर वही वैल्यू रख दी गई है। ठीक है, Q upon four pi R square. तो यहाँ पर हमने मान लिया, माना निर्वात अथवा वायु, यानी माध्यम में भी और बिना माध्यम में स्थित आर त्रिज्या के किसी गोलीय कोश अथवा चालक गोले के पृष्ठ पर प्लस क्यू आवेश एक समान रूप से वितरित है।
इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से कोई गोला है, इसमें पृष्ठीय आवेश वितरित है, ठीक है, और ये पृष्ठ इसका हो गया, क्षेत्रफल ए हो गया, और इनमें जो आवेश है ये क्यू हो गया, तो सिग्मा इज इक्वल टू हो जाएगा क्यू अपान ए, और ये हम लिखेंगे क्योंकि ये गोला है तो Q upon four pi R square, ठीक है। आर क्या है, इसकी त्रिज्या है, आर इसकी त्रिज्या है। तो इस तरीके से सिग्मा की वैल्यू आपको याद रखनी है। अब हम देखेंगे बाह्य बिंदु पर, बाह्य बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और अंतः बिंदु पर। तो अब हम अगर देखते हैं यहाँ पर बाह्य बिंदु, किसी बाह्य बिंदु P पर, ये एक गोलीय कोश है, ठीक है, और इसका इस तरीके से थोड़ा आप इसको समझ लें, हमने एक गोलीय कोश लिया है और इसके चारों ओर हमने एक गोला और ले लिया, ठीक है। यहाँ से इस गोलीय कोश का क्षेत्रफल कितना है, आर है। अब बाह्य बिंदु पर, तो बाह्य बिंदु के लिए हमें कहीं बाहर ही जाना पड़ेगा, हम मान लो इतना बाहर चले गए और हमने इसको ले लिया स्मॉल आर. तो जहाँ पर हम त्रिज्या को बाहर कहीं ले रहे हैं इस बिंदु पर, फिर से समझा देती हूँ, ये हमारे पास एक गोलीय कोश हो गया, इसकी त्रिज्या कितनी है, आर है। अब बाह्य बिंदु पर, बाह्य बिंदु मतलब इस गोले के बाहर कहीं एक बिंदु हम पी ले लेते हैं यहाँ पर, तो हम इसको ऐसे मिला देंगे, ये बिंदु हो गया, और यहाँ से अब हम एक गोला ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है, और इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी, आर हो जाएगी। अब इसकी त्रिज्या आर कैपिटल आर से बड़ी है, ये आपको साफ-साफ दिख रहा है, तो यहीं पर हमें क्या करना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो माना बिंदु P गोलीय पृष्ठ से बाहर केंद्र O से, ये O से आर दूरी पर स्थित है और इसलिए R small R greater than capital R, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पर भी देख लो कि थीटा कितना आएगा, क्योंकि ये कर्व पृष्ठ है तो कर्व पृष्ठ है इस तरीके से, ठीक है, तो ये ऐसा कुछ दिख रहा है कर्व पृष्ठ, और इसमें ये वैद्युत क्षेत्र रेखाएं हो गई, और इसके लंबवत ही क्या कार्य करेगा, एस कार्य करेगा, ठीक है। तो ई और एस के बीच में आप देखेंगे डिग्री कितना आ रहा है, जीरो डिग्री बनेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं, गाउसियन पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का परिमाण ई समान होगा तथा दिशा अभिलंबवत बाहर की ओर होगी, अतः गाउसियन पृष्ठ से गुजरने वाला कुल फ्लक्स, ठीक है, समझ आया आपको। जैसे कि अगर हमने ये देखा ये गोला है तो यहाँ से ये वैद्युत क्षेत्र की रेखाएं हो गई, ठीक है, ये कुछ ऐसा जाएगा। अब इसके लंबवत आप देखोगे तो ये ऐसा आएगा, फिर हम इसको यहाँ पर करेंगे, ठीक है, तो ये ऐसा जाएगा, ऐसा जाएगा, ठीक है, फिर ये ऐसा जाएगा, ऐसा जाएगा, इस तरीके से ये बनेगा। तो ई और डी एस के बीच में आप देखेंगे जीरो डिग्री आपको एंगल दिखेगा, यानी पृष्ठ के अभिलंबवत, तो थीटा कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा।
तो phi E is equal to हमें मिल जाएगा integration E into D S into cos theta, और थीटा की जगह हम जीरो रखेंगे, इसका मान हो जाएगा वन। तो यहाँ से हमको मिल जाएगा ई इंटू डी एस, ठीक है। ई इंटू क्या मिल गया, एस मिल गया, क्योंकि integration E into D S मिलेगा तो ई हम बाहर ले लेंगे और इंटीग्रेशन डी इंटू एस करेंगे तो डी और इंटीग्रेशन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं तो ई इंटू एस मिल जाएगा। एस क्या है, पृष्ठीय क्षेत्रफल है, तो एस का मान कितना हो जाएगा, क्योंकि ये गोला है तो यहाँ पर हम रख देंगे फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब सेम यहीं पर रखेंगे तो phi E is equal to हमें मिल जाएगा E into four pi R square. तो गाउसियन पृष्ठ के भीतर नेट आवेश कितना है, प्लस क्यू है, कुल आवेश कितना है, प्लस क्यू है। तो फॉर्मूला क्या कहता है, गाउस का नियम कहता है phi E is equal to integration phi integration E into D S is equal to Q upon epsilon naught, यही होता है, ठीक है। अब यही वैल्यू यहाँ पर आपको ये दिया हुआ है, यही रख देंगे। एस की इसकी जगह पर हमारा पूरा वैल्यू क्या आ गया, E into four pi epsilon sorry E into four pi R square आ गया is equal to Q upon epsilon naught आ गया। तो ई यहीं पर हम ले लेंगे, फोर पाई आर स्क्वायर नीचे चला जाएगा, तो ये आपको मिल जाएगा E is equal to one upon four pi epsilon naught into Q upon R square. तो ये हो गई वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता किसी भी गोलीय कोश के अंदर, ठीक है, सॉरी गोलीय कोश के बाहर होगी। तो पृष्ठ के बाहर स्थित बिंदुओं पर एक समान आवेशित गोलीय कोश अथवा चालक गोले के कारण वैद्युत क्षेत्र इस प्रकार होता है जैसे कि संपूर्ण आवेश कोश अथवा गोले के केंद्र पर स्थित हो। ओके, तो हम बोलेंगे समीकरण एक से Q is equal to क्या हो जाएगा, four pi R square into sigma हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि सिग्मा इज इक्वल टू क्या था, Q upon four pi R square था, यही तो था। तो यहाँ से हम Q is equal to ले सकते हैं sigma into four pi R square, तो वही लिखा है Q is equal to four pi R square into sigma. तो हम मान रख देंगे Q की जगह पर Q अपान आर स्क्वायर था, तो Q की जगह पर हमने वैल्यू रख दी one upon four pi epsilon naught four pi R square sigma upon R square, ठीक है। तो यहाँ से फोर पाई से फोर पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और ये आपको मिल जाएगा E is equal to sigma upon epsilon naught R square upon R square, ठीक है, capital R upon small R का होल स्क्वायर। इस तरीके से कर सकते हैं। ये हो गया जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए पृष्ठीय कोश के बाहर, ठीक है, यानी कि गोलीय कोश के बाहर का फॉर्मूला हो गया ये। अगर पृष्ठ पर पूछेगा तो पृष्ठ पर पूछ रहा है, इसका मतलब जो भी ये गोला है यहाँ पर और इसी पर ही, इसी बिंदु पर ही हमको कहीं पी ज्ञात करना है, तो दोनों, जैसे ये गोला बनाए, ये आर हो गया, ठीक है, सॉरी ये कैपिटल आर लिया हमने गोलीय कोश, और इसी पृष्ठ पर ही एक बिंदु पी लेना है हमको जहाँ पर ज्ञात करना है, उसकी भी त्रिज्या क्या होगी, स्मॉल आर होगी, लेकिन दोनों ही त्रिज्याएं क्या हैं, बराबर हैं। तो जब भी पृष्ठ पर बात करेगा तो दोनों त्रिज्याएं बराबर हो जाएंगी, और जब हम यहाँ पर दोनों त्रिज्याएं बराबर होंगी तो ये कट जाएगा, तो ये आ जाएगा E is equal to sigma upon epsilon naught हो जाएगा, ठीक है। आंतरिक बिंदु पर, आंतरिक बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। अब आंतरिक बिंदु का मतलब हो गया कि हमने एक गोला लिया बड़ा और इसकी त्रिज्या, ये केंद्र बिंदु हो गया ओ, इसकी त्रिज्या हो गई कैपिटल आर। अब इसके अंदर कोई एक बिंदु पी ले लेना है हमको, मान लो हमने यहाँ ले लिया, यहाँ से एक गोला बना दिया और इसका जो त्रिज्या है वो स्मॉल आर हो गया, ठीक है। जो गोलीय कोश आप हमेशा ले रहे हैं वो कैपिटल आर है और जो बाद में अंदर या बाहर जो भी त्रिज्या ले रहे हैं वो स्मॉल आर से हम डिनोट कर रहे हैं। तो इस तरीके से आपको दिख गया, ठीक है। ये बड़ा हो गया, फिर हमने एक बिंदु पी लिया अंदर और यहाँ से त्रिज्या हमें मिल गई। अब यहाँ पर स्मॉल आर जो है वो लेस देन कैपिटल आर है, यहाँ पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। इस तरीके से आपको डायग्राम बना के फिर लिख लेना है। तो गाउसियन पृष्ठ से गुजरने वाला फ्लक्स कितना हो जाएगा, phi E is equal to integration E into D S. तो यहाँ पर सरफेस एरिया एक गोले का ही है तो फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो आपको ये मिल गया वैल्यू, इक्वेशन वन हो गई। चूँकि गाउसियन पृष्ठ के भीतर कोई आवेश नहीं है, अतः गाउसियन पृष्ठ से गुजरने वाला फ्लक्स। अब देखो जितने भी आवेश हैं वो क्या हैं, गोले के बाहर हैं, प्लस क्यू, ठीक है। जितने भी ये चार्जेज हैं गोले के बाहर हैं, गोले के अंदर कोई भी चार्ज नहीं है, यानी कि गोले के अंदर की अगर हम बात करें तो क्यू की वैल्यू क्या हो गई, जीरो हो गई। तो क्यू की जगह हम जीरो पुट कर देंगे तो फाई ई यानी कि फ्लक्स कितना मिल जाएगा हमें, जीरो मिल जाएगा। अब यही वैल्यू, यही जीरो की वैल्यू हमको कहाँ रखनी है, यहाँ पर रखनी है। तो ये हो जाएगा E into four pi R square is equal to zero, यानी कि ई इज इक्वल टू हमें क्या मिल गया, जीरो मिल गया, ठीक है। ये अतः एक समान आवेशित गोलीय को अथवा चालक गोले के भीतर स्थित सभी बिंदुओं पर वैद्युत क्षेत्र क्या होगा, शून्य होगा। तो यहाँ से आपको तीन पॉइंट मिल गया। अगर हम गोलीय कोश के भीतर देखते हैं, ठीक है, तो भीतर ई का मान हर जगह सर्वत्र क्या होता है, शून्य होता है। तो गोलीय कोश के भीतर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का मान शून्य होगा। गोलीय कोश के पृष्ठ पर ई का मान सबसे अधिक होता है और गोलीय कोश के बाहर ई का मान जो होता है वो दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्योंकि आपकी जो वैल्यू आई थी यहाँ पर ये आई थी E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square, यही तो आया था, ठीक है। तो ये क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, कब, जब बाहर था। तो कोश के बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। पृष्ठ पर मैक्सिमम आया था और ये कितना आया था, one upon four pi epsilon naught, okay, ये आया था आपका I think sigma upon epsilon naught, ठीक है, हम्म, सिग्मा अपान एप्सिलॉन not ही आया था। तो ये वैल्यू हम रख देंगे। मैक्सिमम आप इसको ऐसे लिख सकते हैं जैसे गोलीय पृष्ठ पर कितना आया था, one upon four pi epsilon naught, ठीक है, into Q upon R square होता है। और क्यू की जगह आपने क्या रखा, क्यू की जगह अगर आप देखेंगे तो आपने रखा है Sigma into four pi r square, ठीक है, अपॉन में क्या, आर स्क्वायर। अब गोलीय पृष्ठ है तो आर दोनों सेम है तो कट जाता है, फोर पाई से फोर पाई कट जाता है, तो ऊपर बचेगा सिग्मा, नीचे बचेगा एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका इसकी value E max is equal to sigma upon epsilon naught, ठीक है। तो पृष्ठ पर क्या होता है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का मान अधिकतम होता है, और अगर हम भीतर बात करें गोलीय कोश के भीतर तो यहाँ पर ई का मान हमेशा जीरो होता है। तो इस तरीके से इस ग्राफ के थ्रू आप समझ सकते हैं, ये एक पृष्ठीय गोला है, गोलीय कोश है, तो इसके बाहर, इस गोले के बाहर आपको दिख रहा होगा, तो बाहर जो भी है ये है त्रिज्या, इसके बाहर आप देखेंगे तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई का मान आ रहा है one upon four pi epsilon naught Q upon r square, ठीक है। और अंदर अगर हम ये वाला रीजन देखते हैं तो यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ये नीचे आपको दिख रहा होगा ई इज इक्वल टू जीरो है, ठीक है। और अगर हम देखते हैं पृष्ठ पर तो पृष्ठ पर मैक्सिमम होता है जो कि ये मान है, ठीक है, और पृष्ठ के बाहर E inversely proportional to r square है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको दिखा सकते हैं, नोट लिखकर ये डायग्राम बनाकर आप दिखा सकते हैं। इसको ऐसे समझ लीजिए जैसे ये एक गोला हो गया, गोले कोश हो गया, इस पर प्लस आवेश वितरण हो गया, ठीक है। यहाँ पर यहाँ से त्रिज्या हो गई इसकी, ये कैपिटल आर हो गई, तो यहाँ तक ये अंदर हो गया, तो यहाँ तक वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, E is equal to zero हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम इस पृष्ठ पर बात करें यहाँ पर, तो यहाँ तक वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, मैक्सिमम होगी, ये मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है। और अगर हम गोले कोश के बाहर देखते हैं तो यहाँ से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है, तो इस तरीके से डिक्रीज हो जाएगी। तो इसका जो ग्राफ बनेगा कुछ इस तरीके से बनेगा, ये गोला और ये हो गया आर इनकी त्रिज्या, तो यहाँ से ये ऐसे इसको कलर हम कर देते हैं, ये मैक्सिमम तक जाएगा यहाँ से, ठीक है, फिर ऐसे डिक्रीज होगा और ओके, तो इस तरीके से आपको दिखा देना है। तो ये था एप्लीकेशन गाउस के नियम का अनुप्रयोग। तीन अनुप्रयोग थे, जो कि पहला था एक रेखीय तार में, दूसरा था समतल चादर में, तीसरा था गोलीय कोश में, ठीक है। और सारे फॉर्मूले आपको मैं एक साथ ही, जैसे ये चैप्टर फिनिश होता है सारे फॉर्मूले मैं इस चैप्टर के एक साथ ही दे दूंगी, और न्यूमेरिकल तो मैं साथ ही साथ ले भी चल रही हूँ आपके। तो इसके बाद हम इन पर बेस्ड न्यूमेरिकल देखते हैं, ठीक है, कि क्या है न्यूमेरिकल। तो फॉर्मूले वहीं पर आपसे डिस्कस कर दूंगी, तो सारे फॉर्मूले पहले लिख लेना, फिर उसके बाद न्यूमेरिकल को डिस्कस करूँगी। सो वीडियो कैसी लगी, आपको पसंद आई होगी तो कमेंट सेक्शन में मैसेज करें, कोई डाउट है तो भी कमेंट सेक्शन में मैसेज करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में न्यूमेरिकल के साथ। Thank you for watching.